असलाम अलेकुम जिस्ट्रेंट्स आज भात करेंगे फाइनल एक्जैम टेप्स जैसे कि आपको पता है कि फाइनल एक्जैम स्टार्ट होने वाले हैं मंडे को पहला पेपर है और उसके बारे में हम बात करते हैं नंबर एक के सबसे पहले आप अपनी डेट का प्रिंट निकल वा लें क्यों कि उस से आपको अपनी डेट टाइम और प्लेस ऑफ एक्जैम का पता चल जाता है अभूमन ऐसा होता है कि हमारे स्टुडेंट्स एन आखरी लंहें में जब अपनी डेट शीट का प्रिंट निकालने के लिए आते हैं तो उस वक्त उनका पास से वो परशानी का उनको सामना होता है और जैसे कि इसलामाबाद में इस दफ़ा एक्जैम सेंटर एक नाया बना है जिसे कॉमसेट युनिवरस्टी का कैमपस कहते हैं वहां पर इमतहान होगा हमारे कुछ स्टुडेंट्स का तो ऐसे स्टुडेंट्स के लिए मेरे गुजा लें तो आपके आपको पता चले कि मैंने इमतहानवारे दिन किस रस्ते से आना है और कौन से गेट से एंटर होना है और कौन से ब्लॉक में जाना है चूंकि कॉमसेट निवरस्टी एक वसीय औरीज रखबे पर फैली हुई है तो उसमें आपने को इस जगा पर जाना है कौ जी अकल वहां पर जाकर पूरी तसली के साथ वहां से देख के आएं कि कौन से रूम में आपने जाना है किस जगा जाना है कैसे जाना है और क्या सूर्ट आखरी लम्हे में जब आप गेट नंबर टू पे गया और वहां किसी ने आपको का कि नहीं जी ये तो बंद है आप त्री पे जाएं तो वहां जब आप एक गेट से दूसरे गेट तक जाते हैं तो तीन किलो मिटर का रस्ता है और वो आपके सारे टाइम जाए जाने जैसे कि आपको पता है कि आपके इमतहान में चौदा मिनिट के बाद पंदरवा मिनिट ने होता है गर उसमें आपने अप लौगिन नहीं होसकता तो इसलिए उस परिशानी से बचने के लिए आप अपने अमतहानी सेंटर को पहले से जाकर देख लें और उसका रस्ता आपको पता हो इस कमरे का आपको पता हो कि मैंने जाना कहा है नम्बर तीन जब आपने इम्तानी सेंटर में एंटर होना है तो वो आपसे पूछेंगे कि आपके पास रोल नबर स्लिप हैा उसका प्रिंट है वो आपके हाथ में होना चाहिए और आपके पास शनाख़ती कार्ड असल होना चाहिए अगर किसी स्ट्रेंड का शनाखती कार्ड नहीं बना या गुम गिया तो उसका दाखला बे फारम पर हो गया तो उसके पास वी यू का कार्ड असल होना चाहिए अगर किसी स्ट्रेंड को वो कार्ड ही नहीं मिला या किसी वज़ा से वो गुम गिया तो उसके पास मैट्रिक की असल सनद हनी चाहिए ऐसी चीज जिसके अपर उसकी असल तस्वीर हो यानि कि बश्नाफ्ती कार्ड या वियू का कार्ड या मैट्रिक की असल सनद इन मेसे कोई एक चीज उसके पास लाजमी होनी चाहिए otherwise वो इमतानी सेंटर में एंटर नहीं हो सकता और यह कि स्टुएंट्स को जब इमतान में बैट जाते हैं तो वहाँ पर एक परिशानी का सामना आता है कि उनके पास बॉल पैन ही नहीं होता लिखने के लिए अब स्टुएंट्स का यह जवाब होता है कि सर पेपर तो सारा एमसी की उस बेस है तो मैंने लिखना क्या है आपने जनाब एटेंडेंस शीट पर दस्खत करने होते हैं और आपने रफ शीट के उपर कोई रफ अमल करना होता है जब आप वो करने बैठते हैं तो आपके पास पैन ही नहीं होता और फिर आप किसी स्टूरेंट से या किस एक्जामिनर से मांग रहे होते हैं जिसमें आपका टाइम का जिया होता है और सम्टाइम वो कोई आपको पैन मिल पाता है और सम्टाइम नहीं मिल पाता तो वहाँ आपको परिशानी होती है तो ऐसी चीज़ से बचने के लिए आप एक अदद बॉल पैन पैन अपने पास रख लें ताकि इमतानी सेंटर में आपके पास लिखाई के लिए दसकत के लिए और रफ अमल के लिए आपके पास अपना पैन मुझूद हो और आपको किसी से पैन मांगने की जरूरत ना पड़े और एक चीज़ इसमेए एड़ करता हूँ कर्भाय हैं कि वह जॉब करते हैं और उनको बहुत जल्दी होती है इमताना की और इमतानी रूम में जाने की भी है और इमतानों रूम से बाहराने की भी और ठीक तीन मिनट के बाद, पंदरा मिनट के बाद, या दस मिनट के बाद, कहते हैं, मैंने सारे टिक लगा दी है, वो आँखे बन करके लगाते हैं, या पढ़के लगाते हैं, ये तो मैं कुछ नहीं कहा सकता, लेकिन वो टिक लगा लगा के और दो मिन में बाहर आ जाते हैं, तो ऐसी स्टुरेंट्स को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अपने MCQs को बहुत तसली के साथ देख के टिक लगाएं और अगर आपको किसी स्टेज के ओपर कोई कन्फीजन है तो उसको फ्लैग लगा लें महाँ पर के ये मेरा नंबर है जो ये मेरा कुछ नंबर है जो मै ने किया है लेकिन मुझे इसके डाउट है और मैं इसको बाद में सोच के कर लेता हूँ अब उससे फाइदा क्या होता है जो आपने अपने पास नोट कर लिया या उसको फ्लैग लगा लिया कि ये मेरा कुछ नं मुझे डाउट है कि ये इसका ए अप्शन है या बी ले आप को क्लू मिल जाते तो उससे ये फाइदा होता है कि मिसाल के तवर पर किसने कोई एवरिवेशन पूछा और आपको वेशन में शक है कि पतहाँ ये आप्शन है कि भी आपशन है आप उसको फ्लैग लगा लें और या अपने पास कई नोट कर लें कि एचा ये मैंने इसका अभी मैं बाद में इसको confirm करता हूँ फिर जब आप बाकी questions कर रहे होंगे तो वहां वो लवज कहीं और जगा पर लिखावा आएगा जैसे लिखावा आएगा तो आपको नजर में आजाएगा और आप उसके spelling में match कर सकते हैं और वहां से आपको clue मिल जाता है कि हाँ य आता है और आप अपनी वहां से help ले सकते हैं कुछ ऐसे question होती हैं जिसमें एक लवज के dual meaning होती है और जिसकी वज़ा से वह बच्चा confusion का शिकार हो जाता है कि हो पता नहीं यह यह था कर यह था तो ऐसी सुरत में आप ऐसा करें कि MS word खोल लें और उसमें सुनॉनिम में जाक अगर वहां पर उसका सनॉनिम देख लें तो सनॉनिम से आपको help आउट हो जाएगी कि अच्छा इसके मिनिंग यह हो सकते हैं या उसका आप उसका पता चल जाएगा कि अच्छा यह इसका पोजिट यह हैं तो यह हो सकता है तो किसी भी word के उपर अगर आपको उसका का शकार हो जाए तो आप MS Word से उसकी सनॉनिम से उसकी help out लेकर उसको अपनी confusion को clear कर सकते हैं कुछ बच्चों का यह मसला होता है कि सर वह पेपर में हम लेट हो गए और हम अब क्या करें तो ऐसे बच्चे जिनके पेपर में किसी भी मजबूरी की बिना पर घरेलू मजबूर पर फाइन के साथ उनका पेपर एंड पर हो जाएगा और अगले दिन LMS में उनका री शेडूलिंग का option आ जाता है जहां पर student services है वहां पर री शेडूलिंग का option आ जाता है और वो अपना miss शुदा पेपर जो किसी मजबूरी की मिना पर रह गया था वो 2000 पर फाइन के साथ आप अपना पेपर एंड पर दे सकते हैं और इसकी डेट और टाइम यूनिवरस्टी अनाउंस करती है कि आपने ये पेपर कब देना है और किस टाइम को देना है जैसे कि आपको यूनिवरस्टी का शेडूल का पता ही होगा कि अब जो आप पेपर दे रहे हैं final term के ये दाज़े के मताबे कि ये आपके तक्रीबं पास हैं अब आप कहेंगे वह कैसे तक्रीबं पास किसे किसे कि अगर आप मिड में पास ना होते तो आपकी final term की date sheet ही ना बनती अगर final term की date sheet बन गया तो it means कि आप mid में पास हैं और अगर आपने LMS में कोई activity ना की होती यानि कि assignment कोई GDP में कुछ भी ना किया होता तो आपकी final term की date sheet ही ना बनती यानि कि आपने वो barrier भी अबूर कर लिया पास कर लिया यानि कि वो जो दो barrier थे आपने वो अबूर कर लिये और अब आप final barrier की तरफ आ गये हैं तो अब आप से कुजारेश है कि जब आपने वो दो barrier अबूर कर लिये हैं तो final term में अगर थोड़ी सी भी मेनत कर ली जाए थोड़े से भी MCQs को तवज्जो से देख लिया जाए तो आप असानी ये वाला barrier भी अचीव कर लेंगे और जिन बच्चों की date sheet ही नहीं बनी या कुछ subjects की नहीं बनी इत मीन्स कि उनका वो subject fail तसवर किया गया है चूंकि उन्हें उसमें कोई activity नहीं दिखाई और उसके mid में कोई number achieve नहीं कर पाए highest और या उनको assignment quiz, gdb's वगारा की activity नहीं हो पाई या lecture play नहीं हो पाए उनसे तो जिसकी वज़े से उनकी final term की date sheet ही नहीं बनी अब चुकि आपकी बन गई है that means कि आपने वो तमाम मराहिल, अब्तिदाई मराहिल अबूर कर ली है तो अगर आप final term में थोड़ सी ही मेनत कर लें तो आप बाएसानी ये वाला barrier भी achieve कर लेंगे क्योंकि आप पीछे से पास आ रहे हैं तो उमीद करता हूँ कि आपके लिए ये असानी हो जाएगा और इसमें आप मुक्तलिफ किसम के जो पेपर्स हैं हमारी मुक्तलिफ mcqs की वीडियो हैं और यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा मवाद इसका available है mcqs का और past papers भी हैं अगर आप उनको देखें तो आपको काफी कुछ mcqs का मुवाद मिल जाएगा और अगर आप mcqs को थोड़ा सा एक नजर go through कर लेते हैं तो मेरा निख्यार कि आप final